आज की वीडियो कुछ खास होने वाली है क्योंकि महाराष्ट्र की सबसे ज़्यादा पॉपुलर और टेस्टी वेज मराठा की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। ये सब्जी बनती है स्पेशल मसाले में और ख़ास तड़का इसमें डलता है। एक टेक्निक बताऊंगी जिससे कम तेल में आप रेस्टोरेंट स्टाइल ये सब्जी घर पर ही बना सकेंगे। आप इस सब्जी को तंदूरी रोटी, नान या फुलके के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ गेहूं के आटे से बनी तंदूरी रोटी कैसे बनानी है उसकी भी रेसिपी देख लेते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेज मराठा सब्जी के कोफ्ते बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन आलू को बॉईल कर लिया है। इन्हें कद्दूकस करके एक परात में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे हम एक कटोरी बारीक कटी हुई गाजर और एक कटोरी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। सबसे पहले सब्जियां पानी छोड़े इसलिए मिलाएंगे हम इसमें नमक और फिर मिलाएंगे बाकी के मसाले। तो ये है आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल कश्मीरी मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, थ्री फोर्थ टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टीस्पून अजवाइन को क्रश करके मिलाएंगे ताकि खुशबू बढ़िया आएगी। फिर मिलाएंगे वन फोर्थ टीस्पून हींग, दो टीस्पून अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, मुट्ठी भर के धनिया और आधा टीस्पून आमचूर भी मिला लेंगे जिससे टेस्ट चटपटा आ जाएगा। क्रिस्पीनेस और बाइंडिंग के लिए मिलाएंगे इसमें छः टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और एक से सवा कटोरी बेसन मिला लेंगे और बिना पानी मिलाए इसका डो बना लेना है। जब आटा इस प्रकार आधा मिक्स हो जाए तो कोफ्ते सॉफ्ट बनने के लिए इसमें मिलाएंगे हम दो से तीन टेबलस्पून गरम तेल और बिना पानी मिलाए हल्के हाथ से इसे मिलाकर एक आटा बना लेंगे। पत्ता गोभी ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है इसलिए मैं थोड़ा और इसमें बेसन मिला लूँगी। ध्यान रहे बहुत टाइटली आपको इसे गूंदना नहीं है वरना कोफ्ते बहुत टाइट बन जाएंगे। तो जितना हाथ हल्का रखेंगे उतने कोफ्ते भी हल्के बन जाएंगे। यहाँ मैंने डो बना लिया है और ये एकदम नरम डो बना है। हाथ में तेल लगाकर इसके कोफ्ते बना लेंगे। इस सब्जी में बड़े-बड़े कोफ्ते डलते हैं पर आप अपने मनचाहे शेप में इसे बना सकते हो। ये देखिए ये तैयार है। अब इन्हें तुरंत फ्राई कर लेंगे वरना सब्जियां पानी छोड़ने लग जाएंगी। सारे कोफ्ते भी मैंने यहाँ पर बना लिए हैं और एक साइड पर तेल मध्यम गरम भी हो गया है। क्योंकि ऊपर से हमने कोई कोटिंग नहीं लगाई है तो एक कोफ्ता फ्राई करके देख लेंगे। ये बिल्कुल भी क्रैक नहीं हुआ है, इसका मतलब ये कि ये परफेक्ट बना है। इसे निकाल लेंगे और बाकी के कोफ्ते फ्राई कर लेंगे। कोफ्ते साइज में बड़े हैं तो अंदर से वो पक जाए इसलिए तेल मध्यम गर्म होना चाहिए वरना बाहर से कलर आ जाएगा और ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना होगा। दूसरी बात यह कि कोफ्ते तेल में डालने के बीस तीस सेकंड के बाद ही आपको इन्हें हिलाना है। वो अभी इतने सॉफ्ट होते हैं कि वो टूटकर बिखरने लग जाएंगे। एक बैच फ्राई होने में पाँच छः मिनट लग जाते हैं। सुंदर कलर जब आ जाए तब इन्हें तेल से निकालकर एक प्लेट में रख लेंगे। यहाँ मैंने दूसरी बैच भी फ्राई कर ली है।
ये देखिए, ये अंदर से भी परफेक्टली फ्राई हो चुके हैं। आप इन कोफ्तों को एज अ स्नैक, सॉस और चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बने हैं। चलिए अब नेक्स्ट बनाते हैं इसकी उतनी टेस्टी ग्रेवी। तो कढ़ाई में लेंगे वही तेल जो हमने फ्राइंग में यूज़ किया था। इस सब्जी की जान दोनों तड़के हैं जो मैं आज इस वीडियो में दिखाऊंगी। पहले मिलाएंगे ज़ीरा, फिर मिलाएंगे थोड़ा सा हींग और कुछ मसाले भून कर मोटा मोटा कूट कर मिला लेंगे। साबुत मसाले मुंह में ना आए इसलिए मैंने इन्हें भून कर कूट लिया है। अब मिलाएंगे इसमें करी पत्ता, जिससे बहुत बढ़िया स्वाद आता है। ये सब्जी तीखी होती है इसलिए मिलाएंगे हरी मिर्च और इसे भून लेंगे। फिर मिलाएंगे दो प्याज बारीक कटी हुई। इस सब्जी के टेस्ट आप मसाले कैसे भूनते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। स्टेप वाइज एक एक चीज़ ऐड करते जाएंगे, फिर भूनते जाएंगे। ये नहीं कि एक साथ ही सब कुछ मिला लिया, ऐसा करने से सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ये छोटी छोटी टिप्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जब प्याज गोल्डन हो जाए तब मिलाएंगे इसमें दो टेबलस्पून अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट। असल में ये सब्जी बहुत ज़्यादा स्पाइसी होती है, पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है, जिससे ये सब्जी दिखने में तो स्पाइसी है पर खाने में उतनी ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। तो जो लोग कम स्पाइसी प्रेफर करते हैं उनके लिए मेजरमेंट परफेक्ट है। अब सब्जी में अच्छा कलर आए इसलिए बीच में मिलाएंगे हम थोड़ा सा घी और इस घी में मिलाएंगे हम हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसे मिक्स कर लेंगे। अब कम तेल में रेस्टोरेंट स्टाइल मसाला भूनने का क्या ट्रिक है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो स्किप करके ना देखें। मसाले में तेल निकल आए इसलिए थोड़ा थोड़ा गर्म पानी मिलाकर बीच बीच में मिलाते जाएंगे ताकि तेल सेपरेट हो जाएगा। हमें मसाले और गर्म पानी स्टेप्स में मिलाकर सब्जी तब तक भूननी है जब तक मसाले बढ़िया से पक जाए। ये देखिए, इसमें से तेल सेपरेट होने लग गया है। अब मिलाएंगे इसमें तीन टमाटर की प्यूरी और टेस्ट बैलेंस करने के लिए मिलाएंगे एक टेबलस्पून चीनी। इससे सब्जी मीठी नहीं बनेगी तो इसे स्किप ना करें। नेक्स्ट मिलाएंगे मुट्ठी भरकर धनिया, जिससे मसाले का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इस सब्जी में मेन टेस्ट होता है स्पेशल मसालों का। अगर आपके पास ये ना हो तो आप गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हो, वरना इन्हें आसानी से ऑनलाइन भी ऑर्डर किया जा सकता है। तो अब मैं सबसे पहले मिलाऊंगी इसमें धनिया जीरा पाउडर जो हर घर में होता ही है। फिर मिलाऊंगी मैं इसमें कोल्हापुर का स्पेशल कांदा लहसुन मसाला। इस सब्जी में मेन टेस्ट इसी मसाले से आती है। ये लगभग मैंने दो टेबलस्पून इसमें मिला लिया है क्योंकि ये मसाला बहुत ही स्पाइसी होता है। इसे भूनने के बाद आप देख सकते हो कि तेल सारा गायब हो गया है। तो फिर से मिलाएंगे गर्म पानी और जब एक दो मिनट में तेल सेपरेट हो जाए तब मिलाएंगे इसमें आठ से नौ काजू का पेस्ट। इससे सब्जी गाढ़ी बन जाएगी और टेस्ट भी क्रीमी आ जाएगा। अब इस पेस्ट को भी हम मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे।
अब मिलाएंगे इसमें नमक, थोड़े से पुदीने के पत्ते तोड़कर मिलाएंगे और कसूरी मेथी को भी क्रश करके मिला लेंगे, जिससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। लगभग सारे मसाले हम मिला चुके हैं। अब मिलाएंगे इसमें हम गर्म पानी और एक मिनट भूनने के बाद लास्ट में मिलाएंगे मलाई या फ्रेश क्रीम और मिक्स कर लेंगे। इस मसाले को भूनने में पंद्रह मिनट लग जाते हैं, पर बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। तो सारे यही इंग्रेडिएंट्स बिना स्किप किए आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तीन चार मिनट ढककर पका लेने के बाद सर्विंग से पंद्रह बीस मिनट पहले मिलाएंगे कोफ्ते और जब तक ये मसाले के साथ पक रहे हैं तब तक एक साइड में हम तड़के की तैयारी कर लेंगे। अब इस तेल में हम मिलाएंगे लहसुन और जब ये गुलाबी हो जाए तब गैस को ऑफ कर देंगे। फिर मिलाएंगे इसमें हींग और लाल मिर्ची का पाउडर और ये तड़का बनकर तैयार है। इस तड़के से एक पिक्यूलर टेस्ट आता है तो इसे स्किप ना करें। बस दो स्पून तड़का मिलाएंगे और वेज मराठा की सब्जी तैयार है। गार्निश करेंगे धनिए से और सर्व करने के बाद आप उसके ऊपर ग्रेटेड चीज़ भी मिला सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है। इसके साथ बढ़िया तंदूरी रोटी का आटा बनाएंगे फूड प्रोसेसर में। तो आटे में मिलाएंगे हाफ टेबल स्पून चीनी, एक टीस्पून नमक, एक टेबल स्पून तेल, एक teaspoon baking powder, one fourth cup दही, वन फोर्थ कप पानी और मिक्सर चला लेंगे। बीच में दो टेबलस्पून पानी मिलाकर 30 सेकंड चला लेंगे और ये एक मिनट में आटा बनकर तैयार हो जाता है। एकदम नरम आटा बनकर तैयार है। आटा को रेस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। एक लोई लेकर पतली रोटी बेल लेंगे। अगर आप आटा को हाथ से गूंदोगे तो उसे 20 मिनट रेस्ट करने रखना होगा, तभी आटा सेट होकर सॉफ्ट हो जाएगा। फूड प्रोसेसर में ये बहुत स्पीड से आटा बनता है तो ग्लूटेन एक्टिवेट होकर ये सॉफ्ट होकर ही निकलता है, इसलिए रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस रोटी को गोल या ओवल शेप में बना सकते हो। अब नीचे थोड़ा पानी लगा लेंगे ताकि रोटी तवे पर चिपक जाए। पानी की साइड नीचे तवे पर रखकर इस प्रकार जब रोटी में बबल्स आ जाए तो तवे को पलटकर तंदूरी रोटी को सेक लेंगे। मैंने कई प्रकार के नान कैसे बनते हैं वो वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोड की है, उसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।